पॉर्मर फैमिना मिस इंडिया दिया मिर्जा ने दूसरी शादी रचाली है मुंबई बेस बिजनिसमेन वैभव रेखी के साथ उन्होंने बड़ी धुम धाम से वैलेंटाइन डे के दूसरे दिन यानि की 15th of Fab की लेट नाइट शादी रचाली शादी बिल्कुल सिंपल तरीके से होी इस शादी में خاص तौर प्राकर्शन का केंद्र बनी हुई थी महिला बंजे तो वहीं इस मौके पर महिला पुराहुत को दिया और दैभव की शादी कराते वें देख फैमिनिज़म को लेकर दिया की काफी तारीफ हुई इसे भी जादा तारीफ दिया मिर्जा और दैवव रेखी की शादी पर करने वाली सबसे जादा चौकाने वाली बात ये है कि कोई और नहीं दिया मिर्जा की सौतन यानि की वैभव रेखी की एक्सवाइब सुनेना रेखी है जिहां जुन सुनकर आपको जटका जरूर लगेगा योगा इंस्ट्रक्टर सुनेना रेखी जिनके साथ तलाग के बाद वैभव ने दिया मिर्जा से शादी किये दिया ने भी साल 2019 में शाहिल सांगा के साथ तलाग ले लिया शादी के फान साल के रिष्टे पर तलाग का मोहर लगाने के बाद फिक दो साल बाद दिया दूसरी शादी के बंदन में बंद गई शादी के दिन दिया मिर्जा के हस्बिन बैभवते थे ही लेकिन साथ में खुशी की बात ये थी कि दिया को अपने सौतेली मा, दुशरी मा के रूप में सुविकारने के लिए सुनैना रेखी और बैभव की बेटी समायरा भी तैयार ख़ली रही पापा की गर्ल बनकर वो बराती की तरफ से आई और अपनी मॉम, सेकंड मॉम के स्वागत में वो चूम उठी इससे भी जादा बड़ा तौफा क्या हो सकता है दिया मिर्जा के लिए जिस सुनैना रेखी ने दिया जी हाँ सुनैना का कहना है कि जो प्यार वो देखना चाहती थी सुनैना और वैभव में वो प्यार वो नहीं देख पाई और आज जाकर दिया के साथ वैभव का रिष्टा प्यार भरा जड़ गया है शादी में उस प्यार को देखकर वो खुश है कहना है सुनैना का कि जिस भी बात की जाए जिस तरह से फूल वेक रही थी उन वीडियोज में उनके बेटी दिया मिर्जा पर जिस तरह से उक्साइटेड नजर आए मुंबई में सुनैना की कोई फैमिली नहीं है इसलिए वो खुश है कि सुनैना को अब फैमिली मिल गई है ये फैमिली बढ़ गई है परिवार में और लोगों का आना हमेशा अच्छा होता है सुनेना का कहना है कि सुनेना ने अपनी फैमिली में तो प्यार नहीं देखा लेकिन अब वो दूसरी मा की आने से अपने पिता को खुश देख रही है और दोनों को खुश देख कर प्यार पा रही है इससे बड़ी बात क्या हो सकती है तौफा देती वी इस तरह से नायाब तौफा सुनेनारेखी ने दिया मिर्जा को दिया है नेक्स्ट नाइन न्यूजरूम से त्रिप्ते की रिपोर्ट